विज्ञान की जब बात आती है विज्ञान हमेशा ये समझ लेना चाहिए कि ये वैश्विक होता है या जाक्तिक होता है जिसको हम यूनिवर्सल कहते हैं और तंतरग्यान जो है ये हमेशा स्थानिय होता है लोकल होता है अच्छे अच्छे विज्ञान पढ़ने वाले विद्यारतियों को भी मैंने देखा वो विज्ञान को ही तंत्रग्यान कहते है और तंत्रग्यान को ही विज्ञान कहते है दो हाइड्रोजन और एक अक्सिजन लेके दुनिया में कहीं पे भी जाएंगा तो उसका पानी ही बनेगा यह मुल्भूत विज्ञान है लेकिन इसी पानी का उपयोग करके हम कुछ पेय बनाते हैं जैसा पेपसी है कुछ नीबू शर्बत है यह तंत्रग्यान है लेकिन यह फरक जब तक आपने को समझेगा नहीं तब तक हम विज्ञान के नाम पे तंत्रग्यान ही आयात करते रहें और इसी के कारण आज जो खेटी के आवस्ता हुई है वो तंत्रग्यान आयात करने के कारण हुई है मुलभूत विज्ञान अगर समझा देते हैं तो फिर तंत्रग्यान विकसीत करना कोई बड़ी बात नहीं है तंत्रग्यान के बारे में गांधी ने एक बहुत अच्छी व् पुसार स्थानिक साधनों से स्थानिक लोगों के माध्यम स्थे कम से कम खर्चे में और कम से कम स्रम में जो विज्ञान सिद्ध होता है जो विज्ञान उपयोग में लाया जाता है उसे हम तंत्रग्यान कहना चाहिए लेकिन आजकल हम देखते हैं कि जितना ज्यादा तोड़ बिविग्यान का उपयोग करके हम यहां के लिए तंत्रग्यान कशिद करेंगे तो ऊज़ादा काम की चीज़ होगी नकी इस मेगाले के एरिया में कोई बाकी हमारे देश की परिस्थिती को देखते होई यहां प्रिस्ठी एक दम ही अलग है अगर उदर का तंत्रत ज्यान हम यहां लाएंगे तो यहां के दुष्टी से हो सकता है वे बिना काम का होगा या उससे जो चाहे वो फल हमें नहीं मिलेगा इसलिए यहां की मेगाले की परिष्टी को देखकर ही हमें यहां के साधन यहां का मनुष्य शक्ति का वापर यहां के लोगों की अकलन शक्ति इसको सबको ध्यान में लेकर ही हमें यहां तंतर ज्यान विकसित करना चाहिए तो ही कुरुष्टी के दुष्टी से जो पौदे बाहर से भले ही लाए हो लेकिन यहां के परिस्तिती में हम डाल सकते हैं और यहां के लोगों के माध्यम से उसको अगर हम विकसीद कर सकते हैं तो वो आगे चलके वो लोग आसानी से उसकी खेती कर पाएंगे इसलिए यहां का और बाहर का यह फरक नहीं करते झाल